नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DriveSpark Hindi के एक नए वीडियो में। दिल्ली सरकार अगले 2 महीनों में राज्य में 250 नई एसी बसों को उतारने जा रही है। पिछले साल जुलाई में मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने दिल्ली में क्लस्टर सिस्टम के तहत 4000 नई बसों को उतारने की बात कही थी, जिसमें 2900 बसों को पहले ही शुरू कर दिया गया है। इसमें क्लस्टर स्कीम के तहत 1152 बसें चलाई जा रही हैं। इन बसों में 1000 बसें स्टैंडर्ड फ्लोर वाली बसें हैं, जिन्हें मार्च के पहले ही शुरू कर दिया गया था। स्टैंडर्ड फ्लोर बसों के अलावा 1000 लो फ्लोर बसों को भी दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन सड़कों पर उतारने का विचार बना रही है। इन बसों के लिए टेंडर भी जारी कर दिया गया है। ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन का कहना है कि इन बसों को सितंबर 2020 तक चालू कर दिया जाएगा। बता दें कि सितंबर 2019 से देश में BS6 उत्सर्जन मानक लागू होने के बाद सुप्रीम कोर्ट द्वारा BS4 बसों को खरीदने पर रोक लगा दी गई थी। दिल्ली में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसों की कुल संख्या 6223 है और साल 2010 के बाद दिल्ली में पहली बार बसों की इतनी ज्यादा संख्या हुई है। दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम्स के दौरान बसों की संख्या 6204 हो गई थी। देश में सभी राज्यों के ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशंस को सख्त आदेश दिए गए हैं कि नई बसें केवल BS6 उत्सर्जन मानकों वाली ही होनी चाहिए। साथ ही बसों के बेहतर रखरखाव के साथ उत्सर्जन की भी नियमित जांच होनी चाहिए। बता दें कि दिल्ली में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में अप्रत्याशित वृद्धि पिछले महीने से जारी है। जुलाई में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। पिछले महीने ही दिल्ली में डीजल की कीमत ने पेट्रोल की कीमत को पार कर दिया था। तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ऑटो जगत से जुड़ी और भी ताज़ा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बने रहें DriveSpark Hindi के साथ।